जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग? तो आज हम बात करने वाले हैं बिग बैश लीग के बारे में। तो दोस्तों इस लीग का मैच नंबर थ्री होने वाला है, जो कि दोस्तों Brisbane Heat versus Melbourne Renegades के बीच में खेला जाएगा कल दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट पर। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों इस मैच की पूरी डिटेल एनालिसिस के साथ में दोस्तों पाँच टीम की कॉम्बिनेशन आपको मैं दूंगा, जिसमें से एक टीम आपको हेड टू हेड की रहेगी, जिसमें मैं दोस्तों लाइव में बनाकर दिखाऊंगा, और दो टीम आपको एसएल की मिलेगी और दो टीम आपको जीएल की मिलेगी। ये पांचों टीम की कॉम्बिनेशन आप दोस्तों पूरे के पूरे जीएल में भी लगा सकते हैं। पांच टीम में तीन टीम तो पक्की चलेगी और चार टीम भी चल सकती है। तो अगर आपको जीतना है तो ये पांच टीम को ज़रूर लगाएंगे और वीडियो में दिए गए सारे डिटेल को अच्छे से समझेंगे, अच्छे से पिच रिपोर्ट को देखेंगे, कौन से प्लेयर इस मैच को खेल सकते हैं वो भी देखेंगे और ध्यान से सारी बातों को समझेंगे कि कौन इस मैच को भी जीत सकते हैं। बीच में मैं वो भी बताऊँगा। तो धीरे धीरे सारी बातें पे डिस्कस करते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल में पहली बार आए होंगे और वीडियो अभी तक पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे और रेगुलर जीतना चाहते हैं तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन दबा लेंगे और टेलीग्राम ग्रुप में भी ज्वाइन हो जाएंगे। इन केस इन जो टीम मैं दूंगा और कुछ डिटेल जो दूंगा, अगर कुछ गलती होती तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर सकूँ यहाँ, इसलिए वहाँ पे आप ज्वाइन हो जाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों, बारी बारी मैं आपको यहाँ पे सारी बातें बताता हूँ। तो उससे पहले सबसे पहले मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ आपको पिच की रिपोर्ट और उसके बाद में टीम कंपेरिजन। तो दोस्तों पिच की बात करें तो ये जो मैच है वो पूरी की पूरी नई स्टेडियम में खेला जा रहा है, जो कि कार्ले स्टेडियम नाम है। ये कार्ले सिटी में भी स्थित है ये स्टेडियम, जहाँ पे दोस्तों जो एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है वो 140 रनों का एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है। और जो पिच है यहाँ पे अभी तक जितने भी मैच खेले गए हैं वहाँ पे बॉलिंग यहाँ पे बिहेव करता है, एक आध दो मैच में बैटिंग को फेवर करता है, लेकिन अधिकतर टाइम में ये बॉलिंग को ही फेवर करता है। तो यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग अच्छी खासी आपको देखने को इस मैच में मिल सकती है और दोनों ही टीमों से आप बॉलर को ज़्यादा रखने का अपने टीम में कोशिश करेंगे ताकि आपको फ़ायदा हो सके दोस्तों। और बात करें स्पिन बल्लेबाज बॉलिंग, तो यहाँ पे स्पिन बॉलिंग को 20% का सपोर्ट है और पेसर्स को यहाँ पे 80% का सपोर्ट है। तो अपने टीम में आपको पेसर्स को शामिल करने हैं और एक दो स्पिनर भी अपने टीम में आप रखेंगे तो आपका काम हो जाएगा। मुजीबुर रहमान जैसे आपको यहाँ पे प्लेयर दिखेंगे जो कि स्पिन के ऑप्शन में आपको देखने को मिलेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको इसी बॉलिंग कॉम्बिनेशन से अपना टीम बनाना है। साथ में आपको मैंने बता दिया कि बॉलिंग फेवर है तो ज़्यादा बॉलर्स आप रख सकते हैं या फिर ऑलराउंडर के साथ भी जा सकते हैं। हालांकि दोनों ही टीमों में ज़्यादा ऑलराउंडर नहीं दिखेंगे आपको, लेकिन आपको जो दो तीन ऑलराउंडर दिखेंगे आपको अपने टीम में शामिल कर लेना है, जिससे आपको फ़ायदा हो जाएगा दोस्तों। तो ये रही पिच की बात। वेदर की बात करें तो वेदर दोस्तों यहाँ पे स्कैटर्ड क्लाउड रहेगा और टेम्परेचर आपको ट्वेंटी सेवन के आसपास देखने को मिलेगा। बारिश होने की संभावना थोड़ी तो रहेगी, लेकिन नहीं मतलब बारिश नहीं होने की संभावना यहाँ पे 95% है।
तो मुझे लगता है मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे बारिश नहीं होगी। ये थी दोस्तों दोनों ही, मतलब दोनों ही टीमों की टीम बोल रहा हूँ, ये थी दोनों ही मतलब पिच के बारे में रिपोर्ट मैंने बताया। अब चलते हैं दोनों ही टीमों की रिपोर्ट बताते हैं कि कौन सी टीम यहाँ पे तगड़ी है। तो दोस्तों ब्रिस्बेन हीट और यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स की बात करें, रिसेंट के जो भी मुकाबले, ये पाँच मुकाबले खेले हैं, पाँचों के पाँचों मुकाबले में इनको हार का सामना मिला है और ये पाँचों के पाँचों मुकाबले में हार गए हैं। तो दोनों ही टीम यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हारते हुए मैचेस आ रहे हैं और इस मैच में किनका पलड़ा भारी रहेगा। तो दोस्तों जब ये ब्रिस्बेन हीट और मेलबर्न रेनेगेड्स आपस में खेलते हैं तो मेलबर्न यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स का पलड़ा हमेशा भारी रहता है। इनका हर मैच में सिक्सटी परसेंट जीतने की चांसेस रहती है और ब्रिस्बेन हीट की फोर्टी परसेंट का जीतने का चांसेस रहता है। लेकिन अगर आप मेरे प्रेडिक्शन को फॉलो करेंगे तो इस मैच को ब्रिस्बेन हीट ले जाएगी और ब्रिस्बेन हीट इस मैच को जीत जाएगी। तो थोड़ा सा यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट को आप फेवर कर सकते हैं। अगर सट्टेबाजी खेलते हैं तो आप ब्रिस्बेन हीट की तरफ से आप अपना यहाँ पे लगा सकते हैं, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो ये पूरी की पूरी दोस्तों मैंने यहाँ पे एनालिसिस बताया। अब चलते हैं आपको Playing 11 की तरफ ले चलते हैं और प्लेयर स्टेटस के बारे में बताते हैं कि कौन से प्लेयरों को अपनी टीम में आपको रखना है, हेड टू हेड में किनको एसएल में रखना है और किनको जीएल में रखना है। तो साथ में साथ में दोस्तों यहाँ पे मैं यहाँ पे जो टीम बता रहा हूँ वो हेड टू हेड की टीम है और साथ में Playing 11 भी बताते जाऊँगा कि कौन से इस मैच में Playing 11 रह सकते हैं। एक दो चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। तो दोस्तों कीपर के सेक्शन में आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे जो कि सैम बिलिंग्स हो सकते हैं, जे पियर्सन और यहाँ पे एच एस हैम्पर हो सकते हैं। तो यहाँ पे जे पियर्सन और एस हैम्पर को आपको ग्रैंड लीग और मिनी जीएल जो कि चार पाँच वाले जो लीग होते हैं उसमें लगा सकते हैं। हेड टू हेड में इनकी जगह नहीं बनती है। सैम बिलिंग्स को मैंने अपने हेड टू हेड के लिए रखा है। सैम बिलिंग्स हालांकि बीच में बल्लेबाजी करने आएंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे इंपॉर्टेंट बल्लेबाज तो हैं, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे आपको हेड टू हेड में ज़रूर इनको रखना है। बैटिंग के सेक्शन में आपको दोस्तों उस्मान ख्वाजा नहीं देखने को मिलेंगे। एरन फिंच खेलते हुए देखेंगे। शॉन मार्श की अभी फाइनल अपडेट आई नहीं है, खेल भी सकते हैं और नहीं भी खेल सकते हैं, मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, इसलिए मैंने इनको टीम में अपने शामिल नहीं किया। मार्टिन गप्टिल भी नहीं खेलेंगे इस मैच में। इस मैच में दोस्तों आपको खेलते हुए दिखेंगे कॉलिन मुनरो, जेविल्स, एम बर्नेट खेलते हुए दिखेंगे। एस हेंस नहीं खेलेंगे इस मैच को, एच एम हार्बी भी नहीं खेलेंगे, एम हैरिस भी नहीं खेलेंगे। आर यहाँ पे वाइटली इस मैच को खेलते हुए दिखेंगे, एस हेजल्ट खेलते हुए दिखेंगे और यहाँ पे एक्स स्विमिंग खेलते हुए दिखेंगे। यहाँ पे फर्सस मैक गुरु भी खेल सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे आपको जो मैंने टीम बताया है उतना तो बड़े प्लेयर है नहीं। अगर रखना खेलते होंगे तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा। इस मैच में जो आपके हेड टू हेड के प्लेयर हैं वहाँ पे एरन फिंच रहेंगे, आपके कॉलिन मुनरो रहेंगे, जेवेल्स रहेंगे और एम बनियंट रहेंगे। अगर आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पे आर आर विटले के साथ भी जा सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। हालांकि बड़े प्लेयर्स कुछ नाम यहाँ पे नहीं खेलते हुए दिखेंगे तो उनको आपको इग्नोर कर देना है। ऑलराउंडर के सेक्शन में आपको यहाँ पे आंड्रे रसल खेलते हुए दिखेंगे, मार्कस लबुशाने इस मैच को नहीं खेलेंगे, मैट रेंसो खेल भी सकते हैं और नहीं भी। तो फाइनल अपडेट आएगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा। मेडिसन खेलते हुए दिखेंगे, एम निसार नहीं खेलेंगे, विदर मूथ भी नहीं खेलेंगे।
यहाँ पे सुदरलैंड खेलते हुए दिख सकते हैं और जे ब्लेजी खेलते हुए इस मैच को देखेंगे। तो मैं अपने हेड टू हेड के मुकाबले में जे ब्लेजी को शामिल किया हूँ, मेडिसन को अपने टीम में नहीं रखा हूँ और मैट रेनशॉ को भी नहीं रखा हूँ। फाइनल अपडेट आई नहीं है, आएगी तो मैं अपडेट कर दूंगा। और यहाँ पे आंद्रे रसल को अपने अपने टीम में मैंने शामिल किया है। बॉलिंग के सेक्शन में आपको रिचर्डसन देखते हैं को मिल जाएंगे, स्टैक्टी देखने को मिलेंगे, स्वेप्सन नहीं मिलेंगे, मुजीबुर रहमान मिलेंगे, अकील हुसैन मिलेंगे, एम कुमेनन दिखेंगे और यहाँ पे एक्स बर्लेट दिखेंगे और यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन दिखेंगे जो कि रोगर हैं, वो ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। और यहाँ पे इवांस में खेलने के चांसेस हैं, लेकिन मुझे लगता है नहीं खेलेंगे। तो यहाँ पे आपको बॉलिंग का ऑप्शन में हेड टू हेड में रिचर्डसन को मैंने रखा है, मैक्स स्टैक्टी को रखा है, मुजीबुर रहमान को और एक्स बर्लेट को रखा है। अगर चेंज करना चाहेंगे तो अपने तरफ से आप चेंज कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू करेंगे तो कुछ ऐसी टीम दिखेगी जहाँ पे दोस्तों परफेक्ट बॉलिंग और परफेक्ट बैटिंग के साथ ये टीम है। कुछ अगर बड़े प्लेयरों का नाम शामिल होता है तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा और टीम चेंज कर कर दे दूंगा। हालांकि दोस्तों अभी हेड टू हेड के लिए यही टीम आपके लिए फ़ायदेमंद है और हेड टू हेड में इस टीम को जरूर लगाएं। साथ में दोस्तों ग्रैंड लीग में भी लगा सकते हैं। कॉलिन मुनरो को मैंने कप्तान बनाया और वाइस कप्तान मैंने आंद्रे रसल को बनाया है। आप उल्टा भी कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। हेड टू हेड के लिए ये टीम आपके लिए परफेक्ट रहेगी। अब चलते हैं दोस्तों आपको चार टीम की कॉम्बिनेशन और दिखाते हैं जो मैंने पहले से बनाकर रखे हैं। तो दोस्तों ये मेरी दूसरी टीम की कॉम्बिनेशन है जहाँ पे देख पा रहे होंगे मैंने मेडिसन को जगह दिया है और यहाँ पे मैंने एक्स स्विमिंग को रखा है, बलेट को वाइस कप्तान और यहाँ पे रिचर्डसन को मैंने कप्तान बनाया है। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे बॉलिंग के ऑप्शन भी आपके पास भरपूर हैं। तो ये टीम आपको मिनी जीएल में काम करेगी जहाँ पे तीन चार पाँच वाले जो लीग होते हैं उस लीग को अगर जीतना चाहते हैं तो ये टीम आपको बेहतरीन विनिंग करवा सकती है, जहाँ पे दोस्तों बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही परफेक्ट हैं और ईजिली विन करवा सकती है। तो चेंजेस आपके तरफ से कर सकते हैं या फिर सेम टीम से आप जा सकते हैं। चलते दोस्तों तीसरी टीम की तरफ। दोस्तों ये तीसरी टीम है जहाँ पे मैंने बॉलिंग के ऑप्शन थोड़ा ज़्यादा रखे हैं। मेडिसन को मैंने वाइस कप्तान और कप्तान मैंने अकील हुसैन को बनाया है। यहाँ पे मैंने रोगर को जगह दिया है, साथ में स्वेप्सन को भी जगह दिया है और यहाँ पे जे पियर्सन को भी जगह दिया है। यहाँ पे दोस्तों आर विटले को मैंने रखा और बरियन को रखा है, जैक वेल्स को भी रखा है। तो यहाँ पे थोड़ी सी नई नई प्लेयर्स को आपको इंट्रोड्यूस किया है मैंने। अगर रिस्की टीम आपको बनाना है तो ये टीम आपके लिए बेहतरीन हो सकती है ग्रैंड लीग के लिए। तो इस टीम को आपको ग्रैंड लीग में लगा लेनी है, आपको फ़ायदा देखने को मिलेगा। अगर कुछ चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट टेलीग्राम पे कर दूंगा दोस्तों। और यहाँ पे एक टीम मैंने दिखाने भूल गया, एक टीम यहाँ पे और है जो कि आपको मिनी जीएल जिता सकती है, जहाँ पे देख पा रहे होंगे मैंने कप्तान मार्क स्टेटी को और वाइस कप्तान में यहाँ पे एरन फिंच को रखा हूँ। इस टीम को आपको मिनी जीएल में लगानी है, जहाँ पे तीन चार पाँच वाले जो लीग होते हैं वहाँ पे इस टीम को लगा देंगे तो आपको फ़ायदा देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अब चलते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाते हैं आखिरी टीम, जो कि ये मेरी आखिरी टीम है, जहाँ पर मैंने बलेट को वाइस कप्तान और कप्तान मैंने मुजीबुर रहमान को बनाया है। तो चेंजेस करना हो तो कर सकते हैं या फिर सेम टीम से जा सकते हैं। तो ये पांच कॉम्बिनेशन आपको लगा लेना है, पांचों कॉम्बिनेशन में आपको कुछ चेंजेस होगी तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे, या फिर आप यहाँ पे आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाएंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक share SUBSCRIBE जरूर करेंगे।
और अगर आप रेगुलर जीतना चाहते हैं तो हमारे से ज़रूर जुड़ेंगे, थोड़ा सपोर्ट करेंगे। वीडियोस आपको रेगुलर मिलते रहेंगे, हर लीग का मिलेगा, तो ध्यान से वीडियो को देखेंगे, अच्छे से विनिंग करेंगे और सारे fantasy ऐपों में अपना विनिंग दर्ज करेंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।